बाजार की। बाजार में बिकवाली का दबाव काफी हावी है। सेंसेक्स निफ्टी लगातार पांचवें दिन गिरावट पर बंद हुआ। सेंसेक्स 809 पॉइंट गिरा तो निफ्टी 236 पॉइंट फिसल कर बंद हुआ। market की डिटेल्स लेते हैं यतिन मोता से। तो यतिन, आपसे सबसे पहले जानना चाहेंगे आज बाजार की हाईलाइट्स क्या रही?
देखिए, आज बाजार में व्यापार काफ़ी वॉलेटाइल था। शुरुआती तेज़ी के बाद बाजार में एक बड़ी सेल ऑफ आपने देखी। इंट्राडे बेसिस पे अगर आप मान लीजिए तो 400 साढ़े चार सौ पॉइंट से ज़्यादा की इंट्राडे वॉलेटिलिटी हुई। सेक्टोरली अगर हम बात करें तो पीएसयू बैंक्स और आईटी शेयर छोड़ के सभी के सभी सेक्टोरल इंडस्ट्रीज लाल निशान में ही बंद हुए। खास करके real estate shares, auto shares और सीमेंट शेयरों में दबाव देखने को मिला। जो उठापटक हो रही है भारतीय बाज़ारों में, उसका एक कारण तो जियोपॉलिटिकल टेंशन है इसराइल और ईरान के बीच में, और इसके अलावा जो क्रूड में वॉलेटिलिटी है, चाइना में जो फंड फ्लो शिफ्ट हो रहा है, उसके कारण भी थोड़ी बहुत एफआई सेलिंग आज आपको बाजार में देखती हुई आपने ओवरऑल बेसिस पे देखी है। अगर हम इन जनरल बात करें तो सारे के सारे जो सेक्टर्स थे इंट्राडे बेसिस पे अच्छे खुले, लेकिन ओवरऑल मुनाफा वसूली का माहौल ही बाजार में आता हुआ नजर पड़ा। जबकि निफ्टी में आपने ऊपरी लेवल्स देखे हैं, लेकिन ऑल टाइम हाई से एक बड़ा आपको करेक्शन मिला है। इनफैक्ट इस हफ्ते निफ्टी में लगभग साढ़े चार पॉइंट साढ़े चार परसेंट का करेक्शन आपने आता हुआ देखा है।
यतिन, ये भी जानना चाहेंगे कि इन सेक्टर में तेजी दिखी और कहां मंदी दिखाई दी?
देखिए, अगर हम निफ्टी गेनर्स की बात करें तो ऑब्वियसली जो ऑयल बनाने वाली कंपनीज हैं, ओएनजीसी, ऑयल इंडिया, यहाँ आपको तेज़ी मिली। इसके अलावा आईटी शेयरों में खरीदारी दिखी। इन्फोसिस, टीसीएस जिनके रिजल्ट्स बहुत जल्द आने वाले हैं, दोनों ही काउंटर्स में आधे से डेढ़ परसेंट तक की तेज़ी थी। टाटा मोटर्स और टेक महिंद्रा में भी थोड़ी बहुत मजबूती का माहौल रहा। जैसे कि मैंने पहले कहा, ऑटो शेयरों में बिकवाली रही तो हीरो मोटो कॉर्प हो और दूसरे ऑटो शेयर्स हो इंक्लूडिंग एमएनएम, यहाँ दो दो परसेंट की गिरावट थी। बजाज फाइनेंस, ब्रिटानिया जैसे काउंटर्स में भी आपको बिकवाली दिखी और अल्ट्राटेक सीमेंट में भी आपको भारी बिकवाली देखने को मिली। मिड कैप गेनर्स की बात करें तो यहाँ मिक्स थे रिव्यूज़। ऑयल इंडिया, बीएसई जैसे काउंटर्स में तीन चार परसेंट की खरीदारी, संदर्भ फाइनेंस और मैनकाइंड जैसे काउंटर्स में भी खरीदारी का माहौल दिखा। लेकिन मिड कैप्स में बहुत ज़्यादा सेलिंग आपको दिखी। एमएनएम फाइनेंशियल में कमज़ोर क्वार्टरली अपडेट के बाद शेयर में छः परसेंट का डिक्लाइन, गोदरेज प्रॉपर्टीज़ भी लगभग छः परसेंट नीचे और पेटीएम और सोलार इंडस्ट्री जैसे काउंटर में भी आज मुनाफा वसूली भारी रही।
शुक्रिया यतिन, market का पूरा हाल दर्शकों को बताने के लिए। तो भारत में एफआईआईज की बिकवाली बढ़ती जा रही है। एफआईआईज ने कल भारत में चार साल की सबसे बड़ी बिकवाली की। अचानक से भारत के प्रति एफआईआईज का मोह भंग क्यों हुआ है, इसकी जानकारी देने के लिए अब हमारे साथ जुड़ रहे हैं होरमुज फटाकिया। तो होरमुज, आपसे जानना चाहेंगे एफआईआईज का चीन अट्रैक्शन का क्या कनेक्शन है?
आपको याद होगा स्वर्गीय लता मंगेशकर का एक गाना, कितने अजीब रिश्ते हैं यहाँ पे। अगर ये एफ I I की चाइना की तरफ के प्रेम को अगर दर्शाया जाए तो ये वहाँ बड़ा फिट बैठता है। और ये एक रीज़न है जिसकी वजह से भारत से जो पैसा निकल कर जा रहा है, उस वजह से चार साल में सबसे ज़्यादा एफ I I की सेलिंग हमें कल के सत्र में देखने मिली। पंद्रह हज़ार दो सौ तैंतालीस करोड़ का ये आंकड़ा था जहाँ पे एफ I I की बिकवाली हुई। अब ये बिकवाली हुई चुनिंदा लार्ज कैप शेयरों में, Reliance Industries, H D F C bank, I C I C I bank लगभग 2000 करोड़ से लेकर साढ़े चार हज़ार करोड़ तक की सेलिंग हमें देखने मिली। एक्सिस बैंक और टाटा मोटर्स में भी हमें बिकवाली देखने मिली। मगर ये पहला ऐसा इंस्टेंस नहीं है जहां पर ये ऐसे सेलिंग देखने मिली है हमें एफ I S की तरफ से। बजट से पहले जनवरी के दो दिन, लोकसभा चुनाव वाले के नतीजों के दिन हमें ऐसी बिकवाली देखने मिली और 30 सितंबर को जहां पर बाजारों ने रिकॉर्ड हाई बनाने के बाद से जो ये बिकवाली का दौर शुरू हुआ, उस दिन भी हमें इस तरह की बिकवाली देखने मिली। अब ये अचानक एफ I I चीन के ऊपर इतने बुलिश क्यों हो रखे हैं? वो इसलिए कि चीन के बाजारों के वैल्यूएशन सस्ते हैं, अंडर परफॉर्मेंस की वजह से वो होने ही थे। इकोनॉमी के लिए बड़े राहत पैकेज का ऐलान किया गया है, रियल एस्टेट सेक्टर को एक बड़ी पुश दी गई है वहां पर, और जो है चीन कर्ज को ब्याज दरें काट कर कर्ज को सस्ता किया गया है। मगर कुछ लोग अब भी ऐसे हैं जिन जो इस रैली को लेकर बुलिश नहीं है। जीक्यूजी के राजीव जैन है, उन्होंने कहा कि पिछले तीन साल में कई ऐसे मौके आए हैं जहां पे चीन के बाजारों में रैली हुई है, लेकिन वो कुछ महीनों के बाद वो सारी रैली खत्म हो जाती है। ट्रेडिंग के लिए अच्छा मौका है, मगर क्या ये चीन का बाजार तीन चार पांच साल के लिए निवेश करने लायक है, ये बड़ा सवालिया निशान है। सिटी ने भी अपनी नोट में कहा कि ये सी एस I three hundred के इंडेक्स में चौबीस फीसदी का उछाल हमें देखने मिला। पिछले हफ्ते में कई सारी पॉलिसीज का ऐलान किया गया और इस रैली के बाद चीन के बाजारों ने भारतीय बाजारों के साथ कैचअप कर लिया है रिटर्न्स के मामले में। अब गेवकल रिसर्च ने भी कहा कि इस रे रैली अगर चल भी गई तो बहुत सारे ऐसे विदेशी निवेशक हैं जो चीन में निवेश करने से कतरा रहे हैं। तो चीन के लिए जो आपदाएं हैं वो भारत के लिए मौके हो सकते हैं आगे चलकर, और भारत का ये बुल market अब खत्म हो गया है ये कहना बहुत ही जल्दबाजी होगी। तो लोग तो कहेंगे उनके अपने व्यूज हैं। अब अब ये एफ I S का या तो अमर प्रेम है या सिर्फ गाने गजल तक का साथ है, ये आप तय करें कि ये रिश्ता क्या कहलाता है।
शुक्रिया हॉर्मुज ये पूरी जानकारी देने के लिए। तो भारत में एफआईआईज की अचानक आई तेज बिकवाली की वजह कहीं चीन तो नहीं? क्या एफआईआईज अब फिर चीन की तरफ मुड़ रहे हैं? इस पर बातचीत करने के लिए अब हमारे साथ जुड़ गई हैं एडलवाइज की MC and MD and CEO Radhika Gupta. तो राधिका, स्वागत है आपका CNBC Awaaz पर। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, पिछले चार ट्रेडिंग सेशन में एफआईआई की तरफ से भारी बिकवाली रही, क्या ये सिलसिला आगे भी देखने को मिल सकता है?
See, I think, you know, चार से चार percent correction from the peak को तो मैं करेक्शन भी नहीं मानूंगी। इनफैक्ट आई थिंक बाजार में किसी भी पॉइंट पे 10 से 15% का करेक्शन तो हो ही सकता है। अगर आप बड़े से बड़े बुल markets देखें, अगर आप 2004, 5, 6 जैसे भी ईयर्स देखें जब बाजार ने बहुत अच्छे रिटर्न्स दिए हैं, उनमें भी इन द मिडल आपको 10 से 15% का करेक्शन दिख सकता है। तो इसको तो मैं बहुत वो नहीं मानती। आई थिंक पिछले 3-4 दिनों से नॉट जस्ट इंडिया, काफी इमर्जिंग markets में आपने ये करेक्शन देखा है जियोपॉलिटिकल अनसर्टनिटी के कारण। लेकिन मेरा मानना है कि अगर आप हिंदुस्तानी बाजार को देखें तो जो अभी आया अर्निंग सीजन है वो ज्यादातर ठीक-ठाक गुजरा है, फेस्टिव सीजन आने वाला है, कंजम्पशन की एक्सपेक्टेशन है। तो आई थिंक जब तक हमारी अर्निंग्स लेड रिकवरी है और लोकल फ्लो स्ट्रॉन्ग है, होपफुली ये करेक्शंस बहुत डीप नहीं रहेंगे।
शुक्रिया राधिका हमारे साथ इस इंपॉर्टेंट खबर पर जुड़ने के लिए। तो।